Hello friends, welcome to Naveen health care. आज के इस video me ham जानेंगे Diclofenac sodium injection ke bare mein, क्या इसका dose, usage, mechanism of action, drug interactions, precautions and side effect. आपसे रिक्वेस्ट है यह वीडियो एंड तक जरूर देखें और अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब करना नहीं भूलें। चलिए फ्रेंड्स तो शुरू करते हैं। सबसे पहले हम इसका बेसिक इन्फॉर्मेशन जान लेते हैं। डाइक्लोफेनिक सोडियम जो कि ड्रग का जेनिक नेम है, अगर हम इसके ब्रांड नेम की बात करें तो dynapar injection, Dilona injection, Voveran injection इत्यादि इसका मोस्ट पॉपुलर ब्रांड नेम है। अगर हम इसके एमआरपी की बात करें तो यह पाँच रुपये की आती है और इसके इंग्रेडिएंट की बात करें तो इसमें डाइक्लोफेनिक सोडियम 25 मिलीग्राम प्रति एमएल, बेंजिल एल्कोहल चार प्रतिशत weight by weight, propylene glycol बीस परसेंट वेट बाय वेट और सोडियम मेटाबाइसल्फाइट zero point three zero seven प्रतिशत वेट बाय वेट रहता है। अब हम इसके यूजेज की जानकारी विस्तार से जानते हैं कि किन किन प्रॉब्लम्स में हम इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। Diclofenac sodium injection जो कि nsaid ग्रुप की एक दवा है जिसे non steroidal anti inflammatory drug कहा जाता है। यह एनाल्जेसिक, एंटी इन्फ्लामेटरी और माइल्ड एंटीपायरेटिक गुणों से संबंधित है। Diclofenac sodium injection जो कि एक पेन किलर है, इसका उपयोग दर्द और सूजन के इलाज के लिए किया जाता है, जैसे कि मांसपेशियों में दर्द, जोड़ों में दर्द, ऑपरेशन के बाद दर्द जैसे विभिन्न स्थितियों में दर्द और सूजन को दूर करने के लिए इसका उपयोग किया जाता है। साथ ही इसका उपयोग रूमेटाइड अर्थराइटिस, ऑस्टियोआर्थराइटिस, फ्रैक्चर और चोट का दर्द, साथ ही इसका उपयोग सर दर्द, माइग्रेन, कमर दर्द, पेट में दर्द, दांत में दर्द, कान में दर्द और विभिन्न प्रकार के दर्द को दूर करने के लिए डाइक्लोफेनिक सोडियम का उपयोग किया जाता है। यह इंजेक्शन लगाने के बाद दो मिनट में काम करना शुरू कर देती है और आधे घंटे के अंदर सभी प्रकार के दर्द से छुटकारा दिलाती है। अब हम इसके mechanism of action के बारे में जान लेते हैं। Diclofenac sodium injection काम कैसे करता है। Diclofenac sodium injection NSAID group की एक दवा है। यह मस्तिष्क में कुछ ऐसे रसायनों को ब्लॉक करती है जिसकी वजह से दर्द और सूजन की समस्या होती है। अगर हम इसके ड्रग इंटरेक्शंस की बात करें तो अगर आप वारफरिन, एस्पिरिन, लिसिनोप्रिल, एम्लोडिपाइन इत्यादि दवाइयाँ लेते हैं तो इसके साथ Diclofenac sodium injection लेने से गंभीर side effect देखने को मिल सकता है। अब हम इसके कॉन्ट्राइंडिकेशंस के बारे में जान लेते हैं। गर्भवती महिलाओं के लिए डाइक्लोफेनिक सोडियम का उपयोग करना असुरक्षित हो सकता है। अगर किसी व्यक्ति को nsaid group की दवाइयाँ से कोई एलर्जी है तो इसका उपयोग नहीं करें। गैस्ट्रोइंटेस्टाइनल वाले मरीजों को इसका उपयोग नहीं करना चाहिए। किडनी, हृदय और लीवर के मरीज Diclofenac injection का उपयोग नहीं करें, अन्यथा इन सभी कंडीशंस में इसका उपयोग करने से गंभीर side effect देखने को मिल सकता है। अब हम इसके डोज और side effect के बारे में जान लेते हैं। अगर हम इसके डोज की बात करें तो यह इंजेक्शन एडल्ट में 40 केजी से ऊपर के मरीजों को लगाया जाता है और बच्चों में इसका डोज उनके वेट के अकॉर्डिंग डॉक्टर कैलकुलेट करके देते हैं। यह इंजेक्शन आवश्यकता होने पर दिन में दो से तीन बार भी लिया जाता है। और side effect की बात करें तो इंजेक्शन लगने वाली एरिया में एलर्जी, सूजन होना, दर्द होना, नौजिया, वॉमिटिंग, दस्त, स्किन रैशेस इत्यादि side effect देखने को मिला है। तो फ्रेंड्स, ये था Diclofenac injection की पूरी जानकारी। इस video में लास्ट तक बने रहने के लिए आपका धन्यवाद। उम्मीद करता हूँ यह वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। Thank you watching for this video. जय हिंद, जय भारत।